आपको अपने वेब ब्राउज़र में सिर्फ टाइप करना है facebook dot com slash upgrade account slash redirect और आपको पहुंच जाना है इस तरीके से। आपको यहाँ पर दिखाएगा कि the page is not available, right. तो ऐसे केस में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, वो होगा गो टू न्यूज फीड का। आपको सिर्फ स्केप बटन दबा लेना या आपको सिर्फ जो गो टू न्यूज फीड नजर आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। गो टू न्यूज फीड के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से अपना पेज एक बार खुलता हुआ नजर आएगा। कुछ न्यूज फीड्स आपको यहाँ पर नजर आएंगी। जब आपको न्यूज फीड्स नजर आ जाए तो आपको करना क्या है, आपको बस ड्रॉप एरो को डाउनलोड करना। ड्रॉप एरो की मदद से आपको जहां पर ये जो ड्रॉप एरो है उस ड्रॉप एरो के पास में आप उसको जब स्लाइड करेंगे नीचे तो स्लाइड करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा go to the classic version. तो जब आप क्लासिक वर्जन के ऊपर आ जाएंगे तो देखेंगे आपको पेज आपका ओपन हो जा रहा है, राइट। तो, तो इस तरीके से आप जो है अपने facebook पेज जिसको कि लॉगिन करने में आपको दिक्कत आ रही है उसको शॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर स्टिल कोई समस्या है तो आप कमेंट में जरूर लिख के बताइएगा। Thank you so much. Video अगर आपको अच्छा लगा हुआ तो एक बार लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much.